हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर ट्वेल्व। तो चैप्टर नंबर ट्वेल्व में हमें क्या पढ़ना है? वर्ड्स ऑफ विजडम, ठीक है ना, यानी बुद्धिमानी वाले शब्द आज हमें पढ़ने हैं। चलिए अब देखिए, a wise saying that offers advice is the proverb. देखिए जब हम हमें कोई भी चीज़ uh, किसी माध्यम से बताई जाती है ना, तो uh, मतलब बहुत ही प्यार से कह के या उसे छोटा सा आप मुहावरा समझ सकते हैं, ठीक है ना, इस तरीके से। जैसे नो गेन विदाउट पेन, यानी कि बिना पेन के आप आ, कुछ गेन नहीं कर सकते, इस टाइप की चीज़ें यहाँ पे होती हैं। It's never late to mend, यानी कि हमें मरम्मत करने में लेट नहीं करनी चाहिए। और जो एम्पटी, जैसे आ, क्या कहते हैं कि अगर आ, पानी कम रहता है तो वो बहुत ज़्यादा छलकता है, लेकिन अगर किसी भी बर्तन में पानी ज़्यादा रहता है तो वो बहुत ही शांत रहता है, ठीक है ना। यानी कि जिसके पास कम ज्ञान होता है वो बहुत ही ज़्यादा बोलता है, ठीक है ना, और जिसके पास ज्ञान ज़्यादा होता है वो क्या करता है, शांत रहता है। तो इस तरीके के प्रोवर्ब हैं, ये पढ़े भी जाते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे लिखा है, picture is the worth of thousand word, यानी कि जो फोटो होती है वो बहुत ही कुछ कह देती है बिना कुछ कहे। तो क्या होगा, वर्थ। वर्थ का मतलब क्या होता है, बहुत ही प्रीसियस। सेकेंड नंबर है smile is the best medicine. तो स्माइल लिख सकते हैं या लाफ्टर लिख सकते हैं। वैसे ही यहाँ पे लाफ्टर लिखने के लिए दिया है L A U G H T R, laughter. तो लाफ्टर जो होता है वो बेस्ट मेडिसिन होता है, यानी कि हमारी सारे दुखों की दवा है कौन, लाफ्टर। फिर है third number, no gain without pain. तो गेन यहाँ पे होगा क्योंकि हमें बिना पेन के कुछ मिलता नहीं है, ठीक है ना, या कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। चलिए अब फोर नंबर पे आते हैं, a bad always to his tool, यानी कि जो वर्कमैन है, यानी कि अगर काम करने वाला आदमी नहीं सही है तो आप टूल्स को लेके क्या करेंगे, ठीक है ना। तो वो इसका मतलब ये है कि जैसे अगर आपको कोई काम आता नहीं है, ठीक है, आप उसे अच्छे से कर नहीं पाते, अगर आपको वो चीज़ दे दिया जाएगा तो आप क्या करेंगे, उसके टूल्स के साथ ही बस छेड़छाड़ करेंगे, ठीक है, आप उस काम को कर नहीं पाएंगे, ठीक है। चलिए अब आता है फाइव नंबर। फाइव नंबर पे हम भरेंगे इट्स इज़ नेवर टू, क्या भरते हैं यहाँ पे, लेट टू मेंड, ठीक है, मरम्मत करने में हमें लेट नहीं करनी चाहिए। सिक्स नंबर है an empty vessel, E M P T Y. Empty का मतलब क्या होता है, जो बर्तन ज़्यादा खाली रहता है ना वो आवाज़ भी बहुत ज़्यादा करता है, ठीक है ना। जैसे आपने एक गिलास लिया, उसमें आप एक कॉइन डाल दीजिए और उसको आप हिलाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ करेगा, लेकिन अगर उसमें आप दस पंद्रह या बीस पच्चीस कॉइन डाल देते हैं तो वो नॉइज़ नहीं करेगा, ठीक है ना। यानी कि जिसके पास ज़्यादा है वो शांत है और जिसके पास कम है वो क्या है, चिल्ला चिल्ला के बता रहा है, ठीक है। Seven number, the takes to make the quarrel, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, देखिए झगड़ा करने के लिए कितने लोगों की ज़रूरत होती है, टू लोगों की ज़रूरत होती है, ठीक है। इज़ द हाफ कंसेंट, तो क्या होता है, साइलेंस, यानी कि आप अगर साइलेंस रहते हैं, चुप रहते हैं, तो आप बहुत ही चीज़ों को अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है ना। नाइन नंबर है all is well that end is well, यानी कि अंत भला तो सब भला, यानी कि लास्ट में अगर आपका काम कोई अच्छा हो जाता है तो इसका मतलब क्या होता है कि सब कुछ क्या है आपका सही है। टेन नंबर है fall seven times stand up eight, यानी कि इसका मतलब क्या हुआ कि हम कितनी भी बार अपने काम को करने में गिरते हैं लेकिन हमें बार बार क्या करना चाहिए, अपनी होप नहीं छोड़नी चाहिए और बार बार खड़े होकर वो काम करना चाहिए। लर्न टू, जब तक आप सक्सेस ना हो जाएं। Learn to dash before you run, तो पहले आप चलना सीखिए, क्योंकि जब आप चलना सीखेंगे तभी आप दौड़ पाएंगे, ठीक है ना। तो जो भी काम आप करते हैं उसे स्टेप बाय स्टेप करिए, ठीक है। A stitch in dash nine, तो stitch in time save nine, यानी कि अगर हम अपने काम को सही ढंग पे करते हैं तो हम बहुत ही चीज़ों को अपने प्रॉपर मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्त ये हो गया वीडियो, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड फाइनली वीडियो देखने के thanks for watching Sudhir tutorials.